Hello coders, welcome back to the channel. इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं do while loop के बारे में। ओके, लास्ट वीडियो में हमने while loop देखा था, जो भी बहुत इजी लगा होगा आप लोगों को, है ना, समझने में कोई इशू नहीं हुआ होगा। Do while loop का क्या कॉन्सेप्ट है वो देखते हैं। देखिए do while loop क्या होता है, ये while loop का एक वेरिएंट है। ओके, लेकिन सिर्फ इसमें क्या डिफरेंस होता है कि आप while loop में क्या हो रहा है, जब तक यहाँ पे जैसे ये कंडीशन है ना कि आई की वैल्यू वन है और वो चेक कर रहा है कि आई की वैल्यू टेन से लेस देन या इक्वल टू होनी चाहिए, तभी वो क्या करता है, लूप के ब्लॉक में एंटर करता है, अंदर कोड के ब्लॉक में, है ना। अदरवाइज वो एंटर नहीं करेगा। अगर यहाँ कंडीशन गलत हो गई तो वो एंटर नहीं करेगा। जैसे कि मान लो फॉर एग्जांपल यहाँ पे टेन की वैल्यू मैं क्या कर देता हूँ माइनस वन, और आई की वैल्यू है क्या है वन है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ क्या हो रहा है, कंडीशन फॉल्स हो जा रही है ना। तो जैसे ही मैं सॉरी यहाँ जैसे ही मैं इसको सेव करता हूँ और यहाँ पे इंस्पेक्ट करते हैं हम लोग कंसोल पे, यहाँ देखिए कोई वैल्यू नहीं आ रही है हम लोग को। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ब्लॉक के अंदर एंटर ही नहीं हुआ लूप, क्योंकि यहाँ पे कंडीशन फॉल्स हो गई। क्योंकि सबसे पहले इसने कंडीशन चेक किया, आई की वैल्यू माइनस वन के इक्वल नहीं है तो एंटर ही नहीं किया। तो यही बात है कि जो do while loop होता है ना, वहां क्या होता है कि पहला जो स्टेटमेंट है पहले फर्स्ट टाइम वो रन कर जाता है, then जो कंडीशन है वो सेकंड टाइम में चेक करता है। जैसे यहाँ सबसे पहले कंडीशन चेक कर रहा है ना, अगर यहाँ कंडीशन गलत है तो वो एंटर ही नहीं कर रहा है। बट do while में क्या होता है कि पहले वो एक बार स्टेटमेंट को रन कर देता है, जो कोड ब्लॉक के जो लूप के अंदर का स्टेटमेंट है, then वो while के लिए चेक करता है। एक बार मैं इसको करके बताऊंगा तो आपको समझ में आएगा। एक काम करते हैं, इसको मैं कमेंट कर देता हूं यहाँ पे, ठीक है। हम लोग एक do while loop बना लेते हैं, ठीक है। Do while loop का स्ट्रक्चर इस तरीके से होता है। ये जो हुआ अभी एक तरह से मुझे मिल गया स्निपेट, वो क्या क्यों हुआ है, क्योंकि मैं जे एस का एक्सटेंशन यूज कर रहा हूँ, है ना, स्निपेट्स का। तो अगर आप लोगों को स्निपेट्स के बारे में थोड़ा और जानकारी चाहिए होगा मुझे कमेंट कर देना, मैं एक सेपरेट वीडियो उसके ऊपर बना दूंगा, ठीक है। तो do while loop का एक ब्लॉक इस तरीके से होता है। तो मान लो मुझे सेम टू का से टू का टेबल प्रिंट कराना है, तो मैं क्या करूंगा do while loop में, देखो डू जो ब्लॉक है उसके अंदर मैं क्या करूंगा, जो मुझे करना है लूप के अंदर वो मैं लिखूंगा। जैसे अभी मैं यहाँ पे मुझे प्रिंट कराना है टू का टेबल, तो मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे इस तरीके से लिखूंगा टू का टेबल के लिए, है ना, कंसोल लॉग करके। Then मैं क्या करूंगा, जो हमारा इटरेशन है आई प्लस प्लस का एक एक इंक्रीमेंट, वो यहाँ लिखूंगा। ओके, हाँ, एक, एक यहाँ पे मैं आई को डिफाइन कर देता हूँ सबसे पहले इस तरीके से, ठीक है। आई की वैल्यू मैंने दे दी वन। Do while के ब्लॉक के अंदर जो डू का ब्लॉक है उसके अंदर क्या हो गया, मैंने प्रिंट करा दिया, है ना। जो हमारा लॉजिक है टेबल प्रिंट कराने का, सेम वही लॉजिक यूज कर रहा हूँ, मुझे बताना नहीं पड़ेगा बार बार, क्योंकि मैंने आपको while loop और फॉर लूप में बता चुका हूँ, है ना।
तो यहाँ पे मैंने टू के टेबल के लिए लॉजिक लिखा, यहाँ पे आई प्लस प्लस किया क्योंकि मुझे एक एक बार इंक्रीमेंट कराना है। अब बात आती है यहाँ पे वाइल के अंदर। वाइल में सेम कंडीशन मुझे देना होगा कि i is less than equals to ten, है ना। तो ये हमारा हो गया do while का ब्लॉक। तो हम लोग डू के अंदर क्या लिखते हैं, वो पार्ट लिखते हैं जो मुझे मल्टीपल टाइम रिपीट कराते हुए रन करना है, कोड का जो रिपीटेटिव ब्लॉक है, ठीक है। और जो इटरेशन होगी है ना हर टाइम, उसके लिए ये काउंटर वाला जो अपना आई का है आई प्लस प्लस वो लिख देते हैं हम लोग, है ना। एक एक बार इंक्रीमेंट हर टाइम होते रहेगा, plus one plus one ten तक, है ना। और जाके टेस्ट क्या करेगा, यहाँ पे टेस्ट होगा कि ये आई की वैल्यू लेस देन या इक्वल्स टू टेन होनी चाहिए, ठीक है। एक बार इसको रन कर लेते हैं, फिर मैं आगे का बताऊंगा आपको। ये देखिए यहाँ बराबर वर्क कर रहा है। यहाँ तक आपको लग रहा होगा फिर do while की जरूरत क्यों है, वाइल में भी सेम चीजें हो रही हैं, है ना। मैं यहाँ पे आपको डिफरेंस बताना चाहूंगा। अब आपको मैंने बताया था कि while loop में सबसे पहले क्या करता है, कंडीशन चेक करता है, तब वो ब्लॉक के अंदर एंटर करता है। यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पहले ब्लॉक के अंदर एंटर करेगा, फर्स्ट टाइम सबसे पहले कोड का ब्लॉक रन करेगा, ठीक है। वो चेक नहीं करेगा कंडीशन में क्या हो रहा है, एक बार रन कर लेगा उसके बाद वो कंडीशन चेक करेगा कि क्या यह कंडीशन सही है कि नहीं। Then next time वो रन नहीं करेगा अगर कंडीशन गलत हो गई तो। कैसे, मैं बताता हूँ। यहाँ पे मैं आई की value less than equal to ten किया मैंने। एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे आई की वैल्यू कर देता हूँ माइनस वन, ठीक है। अब देखो यहाँ मुझे दिखा रहा है, देखो यहाँ टू प्रिंट कर रहा है। टू क्यों प्रिंट कर रहा है, कंडीशन तो गलत हो गई कि वन की वैल्यू लेस देन या इक्वल टू माइनस वन नहीं हो सकती, है ना, क्योंकि वन तो बड़ा है, तो यहाँ कंडीशन फॉल्स हो गया। नेक्स्ट टाइम रन भी नहीं किया तो फर्स्ट टाइम स्टेटमेंट, लेकिन मुझे टू आ रहा है, क्यों? क्योंकि do while में क्या होता है, फर्स्ट टाइम लूप रन कर जाता है, फर्स्ट टाइम लूप चलता है, क्योंकि उसे कंडीशन फर्स्ट टाइम चेक नहीं करना होता। फर्स्ट टाइम I की वैल्यू वन थी, यहाँ पे one into two one two आया, टू प्रिंट किया, then यहाँ पे कंडीशन चेक किया इसने, ओके। तो ये मेन डिफरेंस होता है do while और while loop में। यहाँ सबसे पहले क्या होता है कि कंडीशन चेक नहीं होता, फर्स्ट टाइम वो रन होता है कोड, है ना, then अपना इटरेशन भी इंक्रीमेंट हो जाता है। Then next time जब वाइल में कंडीशन चेक होती है, अगर वहां रॉन्ग हो गया चीजें तो लूप ब्रेक हो जाता है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू your requirement जब आपको फर्स्ट टाइम रन करना ही है, इस तरीके के कभी सिचुएशन आ रहे हैं, वहां पे आप do while loop को ज्यादा प्रीफर को प्रीफर कर सकते हो, ऐसा बोल सकता हूँ वाइल के कंपेरेटिवली, ओके। तो I think आपको do while loop clear हो गया होगा। फिर भी कहीं अगर आपको डाउट आता है तो कमेंट करो, है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।